ओ हेलो जी, क्या नहीं ताज़ी डियर्स?
महीनों तक गायब होने के बाद भी मैं जिंदा जिंदा जिंदा। तो खैर सीधा आते हैं वीडियो के टॉपिक की तरफ, और मुझे पता है कि इस वीडियो के बाद काफ़ी लोग बोलेंगे कि
वाह भाई मॉरल पुलिसिंग शलीसिंग है, बड़ा चनके शनके बन रहे।
यार देखो, I don't give a shit कि किसी को ये मॉरल पुलिसिंग लगती है, पंजाब पुलिस लगती है, NYPD, whatever it is man, मुझे अपना ओपिनियन शेयर करना है और जो मुझे गलत लगता है उसे कॉल आउट करना है। आगे तुसी जानो भाईजान। तो सीन कुछ हुए भाईजान कि मैं काफ़ी टाइम से देख रहा हूँ हमारे कुछ यूट्यूबर्स और so called Instagram influencers sponsorship के नाम पे जो गंद आता है प्रमोट कर देते हैं। लाइक चलो मान लिया कि यहाँ पर अभी उतना बिजनेस नहीं है ऑनलाइन कॉन्टेंट क्रिएटर्स के लिए पाकिस्तान में, लेकिन इसका ये मतलब भी नहीं है कि अपनी ऑडियंस को तुम गलत रास्ते पर लगाने लग जाओ। सबसे पहला गंद है गैम्बलिंग का या बैटिंग, सिंपल अल्फाजों में जुआ। और इसमें टॉप पे है वन एक्स बेट। हो सकते हैं और भी वेबसाइट्स हों, लेकिन इस वक्त ये मेन है जो पाकिस्तान में यूट्यूबर्स को और इंस्टाग्रामर्स को स्पॉन्सरशिप्स दे रही है। और मज़े की बात पता है क्या है, लोग इसे इन्वेस्टमेंट या गेम बोल के प्रमोट करते हैं, जबकि उस वेबसाइट के नाम में बेट है, बेट, जुआ, शर्त। और इससे पहले कि हम हराम वाले एस्पेक्ट पे आए, मैं तुम्हें बताना चाहता हूँ कि इस चीज़ को गोरे, ठीक है, या नॉन मुस्लिम्स मोस्टली वो भी डिस्करेज करते हैं। सबसे पहले तो यूट्यूब की पॉलिसी में कि अगर तुम्हारी कंट्री में या you know जिस एरिया में तुम रह रहे हो वहाँ पर अगर गैम्बलिंग या बेटिंग बैंड है तो तुम उसे अपनी वीडियो में प्रमोट नहीं कर सकते। और जहाँ तक मुझे पता है पाकिस्तान में अभी फ़िलहाल तो इलीगल ही है, you know Islamic Republic. As an example ये चीज़ ले लो कि जेक पॉल और राइस गम को हर बड़े यूट्यूबर ने ऑलमोस्ट ओपनली क्रिटिसाइज़ किया था जब उन्होंने गैम्बलिंग प्रमोट की थी अपने फैंस को। मतलब हम इवॉल्व तो कर रहे हैं, लेकिन उन चीज़ों में जिनको गोरे भी बुरा समझते हैं। अब हम ज़रा मोरेलिटी की तरफ आ जाते हैं।
Yeah, boy.
तो अगर कोई ये बोलता है कि चलो ये हराम वेबसाइट्स प्रमोट करके पैसा कमा रहे हैं और उसी ऑडियंस को जुए की तरफ लगा रहे हैं जिसकी वजह से ये ये स्पॉन्सरशिप लेने के काबिल हुए हैं, तो तुझे क्या मसला है, उन्होंने अपना हिसाब खुद देना है। तो इस चीज़ का जवाब ये है कि हाँ मुझे पता है मैं हर वीडियो में खुद ही सवाल जवाब कर रहा हूँ, तो लेकिन ये मेरा इलाका है।
और एरिया में कोई भी इंटरेस्ट नहीं करना, ओके।
खैर इस चीज़ का जवाब ये है कि बिल्कुल सर आप तो कमाल की बातें करते हैं, लेकिन जो लोग गैम्बलिंग को एक गेम का नाम दे के अवाम को उल्लू बनाएं, ठीक है, एक हराम चीज़ खुद भी करें, उसे पब्लिकली प्रमोट भी करें, तो फिर उनको कॉल आउट करने का हक मैं रखता हूँ। और जिन वो लोगों को मेरी इन बातों से मसला होगा उनकी आगाही के लिए बताना चाहता हूँ कि मुझे ऐसी वेबसाइट से स्पॉन्सरशिप की ऑफर्स आई हैं कई बार, लेकिन जुए को गेम के नाम पे या इन्वेस्टमेंट के नाम पे प्रमोट करो तो फिर कल को कब्र में फरिश्ते कहेंगे आओ ना बेटा ज़रा अपनी ज़रा गेम्स का शाबाश हिसाब दो। और ये चीज़ मैं शो ना करता कि मुझे ऑफर्स आई हैं इनसे स्पॉन्सरशिप्स की, लेकिन फिर किसी ने कहना तो
दानियाल तू जेलस तो हो रहा है कि इन लोगों को गैम्बलिंग और जुए की स्पॉन्सरशिप्स आ रही हैं और ये फिर अवाम को प्रमोट करके उसी अवाम को मॉरल्स की बातें सिखाते हैं।
इस जुए वाली चीज़ पे मैं किसी भी स्पेसिफिक यूट्यूबर का नाम नहीं ले रहा, किसी को टारगेट नहीं कर रहा, क्योंकि सच बताऊं मुझे अंदाज़ा ही नहीं है किस किसने प्रमोट किया हुआ है। अब तुम लोगों ने क्या करना है इस चीज़ में, तुमने करना ही है कि इस वीडियो पे एग्रीड, डिसएग्रीड, सही बोल रहे हो, गलत बोल रहे हो, Very sensible opinion. ये सब कुछ सिर्फ नहीं लिखना, मतलब लिखो, I really appreciate that feedback, लेकिन इससे हट के तुम प्रैक्टिकली इस चीज़ को रोकने की कोशिश कर सकते हो। तो तुमने करना यह है कि कोई भी यूट्यूबर या इंस्टाग्रामर अगर किसी गैम्बलिंग या बेटिंग वेबसाइट्स को प्रमोट करे, चाहे स्पोर्ट्स बेटिंग के नाम पे करे, चाहे गेम के नाम पे करे, जिस तरह भी, तुमने करना है उसकी वीडियो को रिपोर्ट स्पैम और मिसलीडिंग वाले सेक्शन में, और फिर आगे सिलेक्ट करना है स्कैम और फ्रॉड। फिर उसके कमेंट्स में जाके बताना है अच्छे तरीके से, अब्यूज़ नहीं करना, लेकिन उससे बताना है कि हम तेरी वीडियोस को अप्रिशिएट करते हैं और तू हमें जुआ बेच रहा है। वो बात अलग है कि ये लोग ऐसे कमेंट्स को रिमूव कर देंगे, और ऐसी वेबसाइट्स को मुझे पता है बिल्कुल भी फ़र्क नहीं पड़ता कि जिसे वो स्पॉन्सर कर रहे हैं उसे गालियाँ पड़ रही हों या वो बंदा ही बेगैरत हो, लेकिन अगर थोड़ा बहुत भी डिफरेंस आया you know इस चीज़ की वजह से, तो मुझे लगेगा कि मैंने अपना पार्ट प्ले कर दिया।
Oh my God! Wow!
और अगर किसी को लगता है कि मैं बहुत मुल्ला बन रहा हूँ या मैं मॉरल पुलिसिंग कर रहा हूँ, हालांकि ये क्रिटिसिज्म में आता है, लेकिन अगर ये मॉरल पुलिसिंग है ना, ऐसा ही सही, मैं राज राज के मॉरल पुलिसिंग करूँगा अब।
It is what it is.
अच्छा, अब ये जो पंगा है ना, इसमें मैं नाम भी लूँगा यूट्यूबर्स के और एग्जाम्पल्स भी दिखाऊंगा, क्योंकि ये जुआ वगैरह कुछ नहीं है। जो चीज़ प्रमोट हो रही है वो शायद ठीक है, शायद गलत है, लेकिन प्रमोट करने का तरीका डेफिनेटली गलत है। सो बैटिंग प्रमोट करने वालों की तरह इन लोगों के अकाउंट तुम्हें रिपोर्ट करने की ज़रूरत नहीं है, बट I hope अगर वो लोग ये देखें तो इस क्रिटिसिज्म को पॉजिटिवली लेंगे। तो ये सीन है एक लड़की के बारे में जिसका नाम है एवा, ईवा, जो भी, और ये जस्ट एक एग्जाम्पल है, ठीक है, ये एक जनरल मतलब ट्रेंड है, लेकिन मैं इस चीज़ को यूज़ कर रहा हूँ टू हाईलाइट इट। इसे प्रमोट किया है जैद, ducky, shahveer, nani wala और, और पता नहीं किस किस ने, पर मेरे पास सिर्फ शाहवीर की स्टोरी है, लेकिन टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि इन सब के सेम एग्जैक्ट वर्ड्स थे। नहीं नहीं, स्क्रिप्ट स्क्रिप्ट थोड़ी दी होगी, पागल हो क्या। खैर देखो story।
What's up? How's it going? Uh, my friend Ava asked me for a favor. Her Instagram account was recently hacked and stolen. Um, her experiences overall made her a really interesting speaker and an author. Uh, she basically left a career in the bank to pursue her dreams, which includes a new cosmetic brand that she's launching. She also made it to the cover of a magazine as a model. So to follow her journey, make sure you go and follow her. It's really interesting.
अब बंदा पूछे, दो बंदे जो लाहौर में बैठे हैं, एक कनाडा में, एक जो दुबई या कभी लोगों के मामलात में बैठा होता है, उन सब की एक कॉमन दोस्त बन गई है अचानक से, जो कि पता नहीं थाईलैंड या मालदीव्स में रहती है। और मज़े की बात कि वो उर्दू तक नहीं बोलती। <laughs> यार सीधी सी बात है, करनी है paid promotion करो, उसमें किसी को मसला नहीं है। बेशक ये बोल दो कि ये अकाउंट मुझे अच्छा लगता है, हालांकि तुम उसे जानते भी नहीं हो, लेकिन उसमें भी कोई मसला नहीं है। लेकिन ये फ्रेंड बोल के अपनी ऑडियंस को झूठ से कन्विंस करना ताकि वो उसके अकाउंट पे जाएं, बहुत फेक हरकत है। जिस जिसने ये स्टोरीज देखी उसको पता होगा कि ऐसा लग रहा था इनके सामने कोई स्क्रिप्ट लेके खड़ा है, पर नहीं भाईजान, दोस्त को प्रमोट कर रहे हैं। हे गाइस, ये मेरी दोस्त है, हाँ क्योंकि मैं अपने दोस्तों का कंटेंट ही शेयर करता हूँ, तो इसने मुझसे एक फेवर मांगा था, इसका अकाउंट हैक हो गया था, हालांकि किसी को ये नहीं पता कि इसका पहले अकाउंट था भी या नहीं, लेकिन ये बहुत मेहनती है, सो प्लीज़ इसे जाके फॉलो करो। आ, इसने जस्ट फेवर मांगा था you know, क्योंकि मैं इतना नेक हूँ तो मैं फेवर दे देता हूँ ऐसे। तो खैर I know काफ़ी ब्यूटी इन्फ्लुएंसर्स हैं INSTAGRAM पे या यूट्यूब पे जो अनएथिकल प्रोडक्ट्स को प्रमोट करते हैं या अनएथिकल तरीक़ों से करते हैं, लेकिन मुझे ज़्यादा नहीं पता उनके बारे में, प्रोडक्ट्स के बारे में या कौन कौन कर रहा है, क्योंकि you know मैं ब्यूटी इन्फ्लुएंसर्स को नहीं फॉलो करता। लेकिन अगर तुम्हें कोई ऐसा देखे कुछ हराम या कुछ अनएथिकल प्रमोट करते हुए तो उन्हें कॉल आउट करो एंड मुझे भी वीडियोज़ भेजो, शायद मैं एक और वीडियो बना दूँ। खैर मेक श्योर टू सब्सक्राइब का नहीं पता पर अनसब्सक्राइब मत करना, ठीक है? हाँ मैं वापस आ जाता हूँ तो लेट ही सही लेकिन आ जाता हूँ, ठीक है?
समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो?
और इंस्टा पे मैं काफ़ी एक्टिव होता हूँ <clears throat> तो वहाँ पर फॉलो कर लो मुझे। तो चलो सिंगल मिंगल लोगों, अब मैं जाता हूँ अफान को बोलने कि अगर तुझे मुझसे कोई मसला था तो मुझे प्राइवेटली बताता, लेकिन ख़ुद मैं दानियाल को बिना कुछ प्राइवेटली बताए चुपके से अनफॉलो करके भाग जाऊंगा एक ठग या एक चोर की तरह, क्योंकि अब मुझ में ईगो आ गई है। और फिर स्टोरी देख के यार मुझ में कुछ बोलने की हिम्मत भी नहीं होगी, क्योंकि वैसे तो मैं बड़ा रोस्टर और एक्सपोजर बनता हूँ, लेकिन यहाँ पर मैं डरपोक बन जाता हूँ। अब जाता हूँ वेट लिफ्टिंग करने और रिएक्शन वीडियोज़ जिनमें मैं मीम्स पढ़ता रहता हूँ बैठ के या अपना कुछ ऐड नहीं करता वो बनाने, या 2020 में ढिंचैक पूजा पे रोस्ट वीडियो बनाने। बाय।
जाली बहुत इधर नजरों पहचान वाली, यानी दोस्त कम लड़के सिर्फ खानदानी, यानी वो जो जान मारे ना कि वो जो कान भरे, यानी वो जो साथ खड़े दस साल से स्पीड डायल पे, यानी मेरे खास बंदे, यानी बल्ली रियल लाइफ में, यानी जानी मानी हस्तियां इस रैप गेम की। They told the boy कुछ नहीं मिलने वाला रैप से, उन्हें क्या पता बॉय को फिक्र नहीं फेम की। सोच डायनेमिक। जी।